तो हमारे प्रधानमंत्री जी ने बधाई दी है Haryana वासियों को Haryana डे की सेलिब्रेशन के ऊपर। तो एक नवंबर को Haryana डे सेलिब्रेट किया जाता है। इसके अलावा और भी काफ़ी स्टेट्स हैं, जैसे छत्तीसगढ़ है, पंजाब है, इसके अलावा कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है। तो इनका भी जो Statehood Day होता है वो एक नवंबर को ही सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो Haryana टोटल 28 स्टेट्स हैं India में, जिसमें से एक Haryana भी है। अभी के लिए 28 स्टेट्स हो चुके हैं, पहले उनतीस थे। ओके, अगस्त 2019 से पहले हमारे उनतीस स्टेट और सात यूटीज थी। तो अभी के लिए एक स्टेट कम हो गया है, जे एंड के को कन्वर्ट कर दिया गया है दो यूटीज में। तो अभी नौ यूटीज हो चुकी हैं, अट्ठाईस स्टेट्स हो चुके हैं। तो ये स्टेट्स को, इस स्टेट को निकाला गया था, बनाया गया था ईस्टर्न पंजाब का जो रीजन था वहाँ से तोड़कर। ओके, तो एक नवंबर 1966 को on the basis of language इसका निर्माण किया गया था। ओके, तो अगर area वाइज इसका रैंक देखें तो ट्वेंटी सेकेंड है पूरे भारत में, और जो इसका land area है वो है लगभग 44,000 km2 के आसपास। तो ये पूरे देश का 1.4 प्रतिशत ही बनता है। ओके, अगर बात करें स्टेट कैपिटल की, तो जब बंटवारा हुआ था पंजाब और Haryana के बीच में, तो उस समय चंडीगढ़ को लेकर बहुत सारा विवाद रहा। ओके, काफ़ी सारे, बहुत सारा नुकसान भी पंजाब में, ओके, इस पूरे रीजन में देखने को मिला 1984 के दौर में। ओके, 1984 से लेकर 1999 तक, तो उसका एक सबसे बड़ा कारण चंडीगढ़ भी था। ओके, तो टसल रहता है Haryana और पंजाब के लोगों के, पंजाब के जो स्टेट्स हैं इन दोनों के बीच में, ओके, चंडीगढ़ को लेकर। तो अभी के लिए फ़िलहाल यूटी है और दोनों के दोनों स्टेट्स जो अपनी असेंबली है उनकी चंडीगढ़ में ही बैठती है। तो और सबसे बड़ा अगर सिटी है Haryana का तो वो है फरीदाबाद, और साथ ही साथ ये एनसीआर रीजन को भी टच करता है और सबसे बड़ा शहर है आबादी के हिसाब से Haryana का। तो Haryana के अगर मैं सोनीपत की बात करूं तो वो भी एनसीआर का रीजन ही है। ओके, तो गुड़गांव की बात करूं वो भी एनसीआर का रीजन है। तो काफ़ी यहाँ पर बेनिफिट मिला है Haryana के इन शहरों को, क्योंकि दिल्ली के आसपास के ये बाउंड्री को टच करते हैं। उसके अलावा गुरुग्राम की बात करें तो एक फाइनेंशियल हब बन चुका है ओके एनसीआर रीजन में। इसमें 500 से ज़्यादा जो बड़ी कंपनीज यहाँ पर काम कर रही हैं, तो इससे ही Haryana को अच्छा रेवेन्यू आ रहा है, अच्छा पैसा यहाँ से Haryana स्टेट गवर्नमेंट को आ रहा है। ओके, इसके अलावा जो अभी मैं बात करने जा रहा हूँ, जो स्टेट Haryana, जो Haryana स्टेट पीसीएस के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए ये बात इंपॉर्टेंट है कि Haryana में अभी 22 जिले हैं, उसमें से 72 सब डिविजन्स हैं, 93 रेवेन्यू तहसील्स हैं और 50 जो है सब तहसील्स हैं। तो इसको, इसको याद रखें। ओके, इसके अलावा 140 कम्युनिटी डेवलपमेंट ब्लॉक्स हैं, एक सौ चौरंजा सिटीज़ हैं, टाउन्स हैं और 7000 के आसपास गांव हैं। तो एक्यूरेट फिगर है 6848 और इसके अलावा 6222 विलेज पंचायत्स हैं।
तो अगर बात करें इन्वेस्टमेंट की तो इन्वेस्टमेंट में भी Haryana काफ़ी आगे है। अगर सन 2000 से लेकर अब तक की बात करें तो काफ़ी बड़ी मात्रा में जो इनके शहर जो एनसीआर रीजन को टच करते हैं, जो दिल्ली के आसपास के शहर है, वहाँ पर अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट आई है। तो अभी हमने बात की कि 500 से ज़्यादा बड़ी कंपनीज यहाँ पर काम कर रही हैं गुरुग्राम में, ओके। इसके अलावा Haryana जो है फिफ्थ हाईएस्ट जो है पर कैपिटा इनकम यहाँ पर लोगों की है यहाँ पर, ओके। इसके अलावा अगर इस पर कैपिटा इनकम को हम कंपेयर करें तो ये डबल है पूरी नेशनल एवरेज के जितनी पर कैपिटा इनकम बनती है पूरी जनता की, ओके, पूरे लोगों की, अगर 2018-19 का डाटा हम देखें। इसके अलावा Haryana की अगर ग्रोथ की बात करें, ओके, तो ये भी बारह ट्वेल्व ट्वेल्थ लार्जेस्ट है India में, ओके, ग्रोथ वाइज, और इसकी जो ग्रोथ है लगभग तेरह परसेंट के रफ्तार से जो है बढ़ रही है 2012 से अगर 2017 का अगर डाटा हम लेकर चलते हैं तो। इसके अलावा और सबसे इंपॉर्टेंट बात, बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पर स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाए गए हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जहाँ पर स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स होते हैं जिन रीजन में, वहाँ पर एक्सपोर्ट में काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ होती हैं, टैक्सेस काफ़ी कम लगते हैं ऐसे जोन्स में, ओके, जो भी जो इन जोन्स में फैक्ट्रीज काम करती हैं, जहाँ कोई भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट काम करता है, तो उनको काफ़ी फ़ायदा मिलता है। डायरेक्ट जो है वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं अपना माल जिस भी कंट्री को वो करना चाहते हैं, ओके। तो यहाँ पर सरकार टैक्सेस कम रखती है और यहाँ पर कोशिश की जाती है एक ऐसा एनवायरनमेंट बनाया जाए कि जो इकोनॉमिकली India को बेनिफिट करे, मैन्युफैक्चरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी और, और भी जो वेरियस कमोडिटीज़ हैं उनकी प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो यहाँ पर थर्टी स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं, ओके। इस, इसके साथ ही जो इंडस्ट्रियल कॉरिडोर प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है, वो भी जो है एनसीआर को यहाँ पर कनेक्ट करते हैं। साथ ही साथ जो फरीदाबाद शहर है, ओके, इसको अभी एट्थ फास्टेस्ट ग्रोइंग सिटी का यहाँ पर टैग दिया गया है पूरे वर्ल्ड में, ओके, ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा third most in India. So इसके अलावा अगर सर्विसेज की बात करें तो गुरुग्राम जो है वो नंबर वन सिटी है पूरे India में, okay, and in IT growth rate and existing technology infrastructure and number two in startup ecosystem innovation and liveability. तो काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है गुरुग्राम, ओके, अलग अलग वेरियस सेक्टर्स में, आने वाले समय में और ज़्यादा करेगा, क्योंकि दिल्ली जो है, दिल्ली में अभी जगह कम पड़ रही है, तो लोग अपना बिजनेस चलाने के लिए दिल्ली के आसपास के जो एनसीआर के रीजन्स हैं उनकी ओर दौड़ रहे हैं। अभी वहाँ पर भी रश हो गया है, ठीक है। अभी सरकार और तय कर रही है कि उत्तर प्रदेश के कुछ शहर, कुछ डिस्ट्रिक्ट्स जो दिल्ली को टच करते हैं उनको भी एनसीआर में लाएगी। राजस्थान के भी कुछ एरियाज अगर हैं तो उनको भी जो है दिल्ली एनसीआर के आसपास के जो एरियाज है वहाँ पर उनको दिल्ली एनसीआर के रीजन के अंदर ही जो है उनकी शमूलियत करेगी।
इसके अलावा Haryana की बात करें तो it is the seventh highest among the Indian states by human development index rating. और आगे बात करें तो यहाँ पर इंडस वैली सिविलाइजेशन की बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट है, ओके। तो यहाँ पर 9000 साल पुरानी एक साइट है जो कि हिसार डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है, ओके। इसके अलावा जो बिराना है फतेहा फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट, तो वहाँ पर ये इंडस वैली साइट पड़ती है, इसका नाम है राखी गढ़ी, ओके। तो पूरा का पूरा गाँव है, इसको यहाँ पर सरकार प्रोटेक्ट करके चल रही है। पिछली दिनों एक अनाउंसमेंट हुई थी जब ये बजट आया था 2020 का कि राखी गढ़ी की जो साइट है इसको अभी म्यूजियम में जो है तब्दील किया जाएगा, तो काफ़ी खर्चा सरकार यहाँ पर भी करने वाली है, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट Haryana में भी है, इसका नाम है राखी गढ़ी। इसके अलावा काफ़ी रिच हिस्ट्री है Haryana की, मॉन्यूमेंट्स के हिसाब से हेरिटेज भी है यहाँ पर, फ्लोरा और फोना भी काफ़ी अलग अलग तरह के यहाँ पर पाए जाते हैं, टूरिज्म भी यहाँ पर धीरे धीरे जो है डेवलप हो रहा है, ओके। इसके अलावा Haryana जिन स्टेट्स को बॉर्डर करता है, ओके, सबसे पहले है पंजाब, ओके, क्योंकि उसी में से निकला है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश है, ओके, और उत्तर प्रदेश का जो वेस्टर्न पोर्शन है उसके साथ और राजस्थान के साथ। तो यहाँ पर जो रिवर्स हैं इंपॉर्टेंट रिवर, इनका ध्यान रखिएगा, घग्गर, हकरा रिवर, ओके। इसके अलावा Haryana जो है ये देश की नेशनल कैपिटल को तीन साइड से जो कि इसकी बाउंड्री टच करती है, तो इकलौता ऐसा स्टेट है जो दिल्ली को जो है तीन साइड से जो है कवर करता है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, कितनी बैटल्स यहाँ पर हुई हैं, ओके। तो पानीपत जो रीजन है वो सबसे इंपॉर्टेंट रहा है, ओके, बैटल्स के लिए। तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुई थी 1526 को, ओके। यहाँ पर बाबर जो था उसने डिफीट किया था जो लोधीस जो पहले India पर यहाँ पर रूल कर रहे थे, तो इनको हराकर बाबर ने यहाँ पर India में मुगल राज स्थापित किया था 1526 में। फिर दूसरी सेकंड बैटल होती है पानीपत की, वो पंद्रह को होती है। तो यहाँ पर अकबर जो है वो हराता है यहाँ के local Haryanvi Hindu emperor of Delhi को, ओके, जो कि रेवाड़ी से बिलोंग करते थे। तो आगे बात कर रहे हैं हेमचंद्र विक्रमादित्य की। तो इन्होंने भी पूरे India में 22 बैटल्स जीते थी, okay, from Punjab to Bengal, defeating Mughals and Afghans. आगे बात कर रहे हैं हेमू की, इसने भी अकबर की फोर्सेस को डिफीट किया था दो बार आगरा में, okay, and the battle of Delhi in 1556 to become the last Hindu emperor of India and with a formal coronation of Purana Qila in Delhi on 7 October 1556। और लास्ट में है यहाँ पर थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, इसके ऊपर मूवी भी आई थी, ओके, अहमद शाह अब्दाली का रोल अदा किया था संजय दत्त ने। तो यहाँ पर ये तीसरी बैटल हुई थी 1761 को, यहाँ पर अफगान किंग अहमद शाह अब्दाली उसने डिफीट किया था हमारी जो मराठा आर्मी थी उनको।
और आखिर में बात करते हैं Haryana के फॉर्मेशन के बारे में तो एक नवंबर 1966 को पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1966 के तहत Haryana का फॉर्मेशन होता है। और ये जो फॉर्मेशन हुआ था, इनके पीछे जो कमीशन बैठाया गया था, उसका नाम है शाह कमीशन। बहुत ही पॉपुलर था अपने टाइम पे, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इनकी चेयरमैनशिप में जो था जस्टिस जेसी शाह, सो इनकी चेयरमैनशिप में यहाँ पर काम इनको सौंपा गया था कि कैसे बॉर्डर डिवाइड होंगे पंजाब और Haryana के बीच में, और साथ ही साथ जो हिमाचल के पहाड़ी एरियाज हैं उनको कहाँ पर शिफ्ट करना है, जो पंजाबी स्पीकिंग एरियाज हैं जहाँ पर पहाड़ी बोली जाती है, ओके, क्या उनको पंजाब का रीजन रखा जाए या फिर टोटली जो पहाड़ एरिया है वो पूरा का पूरा हिमाचल में दे दिया जाए। अभी भी जो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट है और उसके आसपास के जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर वहाँ पर पंजाबी और पहाड़ी मिक्स बोली जाती है, ओके। और जो Haryana के भी जो नॉर्थर्न डिस्ट्रिक्ट है जो पंजाब से बॉर्डर टच करते हैं वहाँ पर भी पंजाबी का जो एसेंट है वो काफ़ी है। आगे बात कर रहे हैं तो उन्होंने पंजाब और Haryana की बाउंड्रीज डिसाइड की, नया Haryana बनाया गया, ओके, लैंग्वेजेस के हिसाब से, ओके। तो यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर Haryana स्टेट में बनाए दिए गए वो थे हिसार, महेंद्रगढ़, गुड़गांव, रोहतक, करनाल, ओके। तो इनको नए स्टेट Haryana का पार्ट बनाया गया। और कुछ तहसीलें थी जिनको अलग अलग डिस्ट्रिक्ट की कुछ तहसीलें थी जिनको बांटा गया पंजाब और Haryana के बीच में, ओके। और इसके अलावा आगे बात कर रहे हैं कि जो खरड़ खरड़ की जो तहसील थी, ओके, जहाँ पर चंडीगढ़ का भी कुछ एरिया आता था, ओके, जो कि कैपिटल थी पंजाब की, ओके, बाद में इसको शेयर किया गया Haryana के साथ भी। और इसके अलावा खरड़ का कुछ हिस्सा पंजाब को दे दिया गया, कुछ हिस्सा जो है यहाँ पर Haryana की ओर और चंडीगढ़ की ओर जो चला जाता है। तो यहाँ पर अभी के लिए चंडीगढ़ जो है यूनियन टेरिटरी है, तो यहाँ पर डिस्प्यूट रहा है काफ़ी लंबे समय से पंजाब और Haryana के बीच में कि यूटी जो है किसकी कैपिटल होगी। तो अभी दोनों में से किसी के भी फुल फ्लेज कैपिटल किसी के पास नहीं है, ना ही पंजाब के पास और ना ही Haryana के पास। और साथ ही साथ जो पहले मुख्यमंत्री थे Haryana के, उनका नाम था भगवत दयाल शर्मा। तो ये है Haryana का मैप, ये है नॉर्दर्न बॉर्डर जो यहाँ पर पंजाब के साथ टच हो रहा है, वेस्टर्न बॉर्डर राजस्थान के साथ है। जो जो डिस्ट्रिक्ट पंजाब के साथ टच करते हैं, सिरसा है, फतेहाबाद, जींद है, कैथल है, कुरुक्षेत्र है, अंबाला है और पंचकुला है और यमुनानगर। यहाँ पर जो जितने भी यहाँ रीजन है, यहाँ पर पंजाबी इन्फ्लुएंस भी यहाँ पर काफ़ी है, ओके। ये जो है इसका ईस्टर्न बॉर्डर हिमाचल प्रदेश के साथ और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के साथ यहाँ पर टच कर रहा है। और आगे बात करें दिल्ली की, नेशनल कैपिटल की, तो यहाँ पर देखिए इसको तीन तरफ से Haryana जो है, Haryana की बाउंड्री लग रही है। और जो आसपास के रीजन है, जैसे ये सोनीपत है, ठीक है, इसका भी यहाँ वाला रीजन जो है ये एनसीआर का हिस्सा बन चुका है अभी, ओके। धीरे धीरे और भी एरिया से, जैसे झज्जर है, इसको भी, इसका एरिया भी सरकार जो है अभी इंक्लूड कर रही है एनसीआर रीजन में। तो अभी के लिए जो फरीदाबाद है, गुड़गांव है, यहाँ पर इस साइड नोएडा पड़ जाता है, उत्तर प्रदेश की टेरिटरी है वो। तो सभी का सभी रीजन जो है एनसीआर एनसीआर रीजन है। डेवलपमेंट काफ़ी हो रही है।
दिल्ली में जब आउटरश हो जाता है तो इधर लोग आके इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हैं। आने वाले समय में धीरे धीरे ये पूरा का पूरा एरिया यहाँ पर ना एनसीआर कहलाएगा। ये यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ओके। तो ये है यहाँ पर Haryana का मैप।